परिवार का बोझ बढ़ रहा था। बारहवीं के बाद में अमृतसर के आसपास जिप्सम की फैक्ट्रियां हैं, चूने की फैक्ट्रियां, और वहाँ आग का काम होता है तो गर्मियों में आग के पास काम करना होता था। उस दौर में जब 2017-18 का जो टाइम था, उस दौर में मैं अकेला था, बड़ा मुश्किल था। जहाँ पर एक सफलता मान ली गई है हर बच्चे के लिए कि आप सरकारी नौकरी लग गए तो आप सफल हो चुके हैं। और मुझे सरकारी नौकरी नहीं करनी थी, मुझे वो नौकरी करनी थी जो सरकार बदल सके। क्योंकि जब दिहाड़ी की थी, खेतों में काम किया था और मजदूरी का काम किया था, तब मन में था कि मेरा नाम kumar shyam है, राजस्थान के छोटे से गांव ब्रह्मसर का रहने वाला हूं। YouTube पे videos बनाता हूं, देश के सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक मुद्दों पर अपनी राय रखता हूं। जीवन में जो कुछ हासिल किया है आपके मंच के माध्यम से आपको बताना चाहता हूं। इसके लिए josh Talks की टीम का, सुमित भाई का बहुत बहुत धन्यवाद कि उन्होंने मुझे मंच दिया है। जो हासिल किया है उसके पीछे कुछ संकल्प थे जीवन में, और वो संकल्प आज इस मुकाम पे मुझे लाकर खड़ा किया है। और जो मैंने प्रतिज्ञाएं की थी वो प्रतिज्ञाएं कहीं ना कहीं मेरे बचपन में निहित है, क्योंकि मेरा बचपन जैसा कि देश के करोड़ों युवाओं का गुजरता है वैसा ही मेरा गुजरा और मुफलिसी में जीवन बीता। मैं जब छोटा था तो मेरे पिता का बड़ा ऑपरेशन हुआ था, उनकी आंत फट गई थी, तो पहले जैसा वो काम कर सकते थे, उसके बाद में वो वैसा काम नहीं कर सकते थे। और डॉक्टर की सलाह थी कि आप भारी भरकम काम नहीं कर सकते, आप हल्का फुल्का कर सकते हैं, लेकिन आप काम छोड़ ही दें। लेकिन जो परिवार है, हम मध्यम वर्गीय परिवारों से ताल्लुक़ रखते हैं, वहाँ पर काम के बगैर आप जीवन यापन नहीं कर सकते हैं। आपकी औलादें होती है, समाज में आपको जीवन यापन करना होता है। लेकिन वो हल्का फुल्का काम करते रहे मेरे पिता, लेकिन वो जो उनका बर्डन था वो मेरी माँ जी पर आ गया। मेरी माँ ने, हम दो छोट हम दो भाई हैं, और माँ ने सिलाई करके हमें पढ़ाया, हमें आज इतना काबिल बनाया। और सिलाई से आप कहते हैं कि वो परिवार कैसे चल सकता है? नहीं चल सकता है। एक ऐसे समाज में औरत को बाहर काम नहीं करना होता है, निषेध होता है घर से बाहर जाना। उस दौर में हमें, जब हम छोटे थे तो मेरी माँ ने दिहाड़ी का काम किया था खेतों में जाकर। पचास रुपये, मुझे आज भी याद है कि पचास रुपये प्रतिदिन की दिहाड़ी होती थी, उसको जमा करके हमें पढ़ाया और हमें काबिल बनाने की कोशिश की। लेकिन वो भार था वो हमारे कंधों पे आना था। मेरे बड़े भाई थे, मुझसे पहले मेरे भाई के कंधे थे, उन्होंने मुझ पर जो भार आना था वो उन्होंने संभाल लिया। बीए के बाद में मेरे भाई ने खेती का काम चुन लिया, खेती करने लग गए और मुझे कहा कि तुम पढ़ो, तुम्हें कुछ करना है। और इसकी वजह से मेरे ऊपर खासा उम्मीदें थी परिवार की कि तुम्हें कुछ बन के दिखाना है।
तो मेरे भाई ने सारा काम किया, मुझे कुछ मोहलत मिली संभलने के लिए, लेकिन ऐसा नहीं था कि केवल भाई संभाल सकते थे, मुझे भी काम करना था। दसवीं के बाद में मैंने हमारे जिस क्षेत्र से मैं ताल्लुक़ रखता हूँ, ब्रह्मसर के आसपास जिप्सम की फैक्ट्रियाँ हैं, चूने की फैक्ट्रियाँ, वहाँ पर मुझे काम करने के लिए जाना होता था। अब आप देखिए, सोलह साल का लड़का एक भारी भरकम काम उठा रहा था और वहाँ आग का काम होता है तो गर्मियों में आग के पास काम करना होता था, लेकिन हमें करना पड़ा। उसी वक्त दिमाग में चलता था कि जीवन में कुछ ऐसा करना है कि ये जो तमाम बंदिशें हैं, तमाम जो बर्डन आ गया है जीवन पर, वो हटा देना है। वहीं से संकल्प लिए थे कि जीवन में कुछ बड़ा करना है और माता-पिता का जो संघर्ष है उसको एक नए मुकाम पर लेके जाना है। उसके बाद में अपने काम करके ग्यारहवीं बारहवीं की पढ़ाई की। बारहवीं के बाद में मुझे कहा गया, क्योंकि दसवीं में अच्छे परसेंट बन गए थे, तो कहा गया कि आप विज्ञान ले लें। जिस सामाजिक पृष्ठभूमि से मैं आता हूँ वहाँ विज्ञान सफलता का सूचक है कि आपने अगर पिचहत्तर से प्लस अंक बना लिए हैं तो आप विज्ञान ले लीजिए, आप कामयाब हो जाएंगे। लेकिन मेरा मन भीतर से कुछ और कहता था। मैंने कहा कि विज्ञान नहीं लेना है, मुझे वो पढ़ाई करनी है जिसमें कम पैसा खर्च हो। तो मैंने आर्ट ली और उसी विद्यालय में मैंने पढ़ना शुरू कर दिया। और आर्ट के साथ साथ मेरे अंदर एक भावना जागी लेखन की। उस टाइम मैं किताबों के संपर्क में आया, किताबें पढ़ता था, कविताएं लिखता था, आर्टिकल लिखता था। तो वहाँ से मन में जागा कि आपको एक दिशा चुननी है, क्योंकि बारहवीं तक बच्चे को आते आते पता चल जाता है कि जीवन में करना क्या है। मेरी भी जीवन की दिशाएं तय होने लग गई थी, परिवार का बोझ बढ़ रहा था। बारहवीं के बाद में आप केवल कविताएं लिख के जीवन यापन नहीं कर सकते थे, आर्टिकल लिख के जीवन यापन नहीं कर सकते थे, आपको कुछ काम करना था। मैंने कुछ तो दिहाड़ी की, लेकिन जिस स्कूल में मैं पढ़ा था, बारहवीं पास की थी, वहीं के प्रिंसिपल ने मुझे पढ़ाने के लिए रख लिया था और उस विद्यालय में मैंने छः साल तक पढ़ाया, आज भी मैं पढ़ा रहा हूँ। इस विद्यालय का मेरे जीवन में बहुत बड़ा महत्व है। वहाँ मैं बात करना सीखा, अनुशासन सीखा, लोगों के बीच में कैसे रहा जाता है वह सीखा। लेकिन मुझे कुछ और करना था और उसी स्कूल में मैंने अपने जीवन का सबसे पहला फ़ोन, एंड्रॉयड फ़ोन ख़रीदा 2017 के अंदर। मेरे सह अध्यापक थे, उनका सेकंड हैंड फ़ोन खरीद के मैंने वीडियो बनाने शुरू किए। उससे पहले मैं फेसबुक पर कविताएं, आर्टिकल वगैरह लिखा करता था। खासी दिलचस्पी बढ़ गई थी लोगों में कि भाई ये बंदा ठीक लिखता है, और मुझ में भी यह एक कॉन्फिडेंस आ गया था कि तुम कुछ लिख सकते हो, आसपास जो घटनाएं घटित हो रही है उसके बारे में तो कुछ कह सकते हो, और क्यों न आपको एक उस इस माध्यम को थोड़ा बढ़ाया जाए, आपको videos के माध्यम से इस बात को रखा जाए। ऐसे ही कभी-कभी मैं वीडियो बनाने लग गया था। मुझे YouTube का पता नहीं था कि YouTube से कमाई होती है, यहाँ पर Career आप स्थापित कर सकते हैं। एक मन में वो भावना थी, कुछ मैं प्रयोगधर्मी रहा हूँ और वो प्रयोग था एक प्रकार से। लेकिन वहाँ से मैंने सोचा कि तुझे आगे पत्रकारिता करनी है, बीए के बाद में तुम पत्रकारिता की पढ़ाई कर लेना, उसके बाद में किसी अखबार से, किसी टीवी चैनल से जुड़ जाना।
लेकिन जब YouTube पर फॉलोवर्स बढ़ते गए, लोगों को पसंद आता गया और आज की मीडिया की हालत देखी तो लगा कि अपना संस्थान खड़ा करना है, YouTube पे तुझे पत्रकारिता करनी है। और मन में था, क्योंकि जब दिहाड़ी की थी, खेतों में काम किया था और मजदूरी का काम किया था, तब मन में था कि किसी के आगे काम नहीं करना है। और तभी इसी दौर में मेरे दिमाग में एक जो ख्याल पनपा वो ये था कि तुझे सरकारी नौकरी नहीं करनी है। और यह संकल्प लेना एक ऐसे परिवार में बड़ा मुश्किल था जहां पर एक सफलता मान ली गई है हर बच्चे के लिए कि आप सरकारी नौकरी लग गए तो आप सफल हो चुके हैं। लेकिन मुझे लगता है कि सृजनात्मकता, अपने भीतर के हुनर को पहचाने बगैर आप सफल नहीं हो सकते हैं। सरकारी नौकरी मैं देखता हूँ हमारे गांव में बहुत से सरकारी नौकरी लगे हुए हैं, तय तनख्वाह आती है, उनका परिवार चल रहा है, गांव में नहीं जानते हैं उनको। लेकिन मेरा मन ये था कि गांव तक सीमित नहीं रहना है, इस देश में आपका नाम हो। और मुझे सरकारी नौकरी नहीं करनी थी, मुझे वो नौकरी करनी थी जो सरकार बदल सके। और, और मुझे, मैं वही करने की कोशिश आज कर रहा हूँ। आज 3 लाख फॉलोवर्स हैं और 3 लाख फॉलोवर्स एक बड़ी संख्या है। एक ग्रामीण क्षेत्र में जहाँ कोई नहीं यह प्रयोग करना चाहता था, कोई नहीं जानता था यूट्यूब क्या होता है, वहाँ से आप कैसे खड़े हो सकते हैं। ऐसे दौर में मैं अकेला वहाँ पर यूट्यूब के माध्यम से वीडियो बनाता था, एक नया आधार स्थापित किया और लोगों के लिए आज वो एक बड़ी बात है। लेकिन जब मैंने शुरू किया था तो मेरे सामने बड़ी चुनौतियाँ थी। एक चुनौती ये थी कि माता-पिता का बड़ा बोझ था, उम्मीदें थी कि तुम्हें कुछ करना है, तुम नौकरी का ये कह सकते हो कि आप नहीं लगोगे तो आप अपना काम तो ऐसा करो कि आप घर चला सको। मेरे लिए पहले संकल्प ये बड़ा मुश्किल था और मेरे विचारों का बड़ा विरोध हुआ। मैं वीडियोस के माध्यम से दो जो विचार रखता था, गांव के अंदर मेरे ऊपर 3 बार हमले करने की कोशिश हुई, फिजिकल हमला, लेकिन मैं डरा नहीं उनसे। मैं ये काम करता गया और आज मैं इस मुकाम पे खड़ा हूँ। आज मैंने ये जो चैनल खड़ा किया है उसके साथ-साथ बहुत से मेरे साथी हैं जो YouTube पर काम करना चाहते हैं, लेकिन उस दौर में जब 2017-18 का जो टाइम था, उस दौर में मैं अकेला था, बड़ा मुश्किल था, चुनौतीपूर्ण था। लेकिन जीवन में मैंने संकल्प लिए थे और उनमें मैंने दो चीज़ें सीखी थी। पहली चीज़ ये कि दुनिया जाए भाड़ में। भाड़ का मतलब मेरा ये था कि दुनिया ख़त्म न हो, जो लोग कहते हैं उसको सुनना बंद कर दीजिए। मुझे आज भी लोग पागल कहते हैं, पहले भी कहते थे, लेकिन किसी ने कहा है कि आपको लोग पागल कहने लग जाएं तो आप समझ लीजिए आप सही ट्रैक पर हैं। और वो बात आज दिल में ऐसी स्थापित हुई कि मैंने दुनिया की कभी परवाह नहीं की। दूसरी बात ये थी कि आप बेशर्म बन जाओ।
एक प्रतिष्ठा, शर्म, लिहाज, ये चीज़ें मनुष्य को बांध देती है और ये थोथी चीज़ें हैं। आपको कुछ नया करना है तो आपको दुनिया की जो रवायतें हैं उनसे बाहर जाकर सोचना होता है। एक ग्रामीण क्षेत्र जो कि राजस्थान का छोटा सा गांव है, वहाँ से आप इस तरह की नई प्रयोग करके देश में नाम करते हैं, एक बड़ा काम होता है। ऐसा ही मैंने मैंने करने की कोशिश की और आज आपके सामने हूँ। मैं मेरे युवा साथियों से कहना चाहता हूँ कि राजस्थान के छोटे से गांव का लड़का यदि आपके सामने आके बोल सकता है, आपको मोटिवेट कर सकता है और जीवन में ये हासिल कर सकता है, तो तुम भी हासिल कर सकते हो। इसके लिए बस ज़रूरी ये है कि दुनिया की जो बातें हैं उनको अनसुना कर दो और अपने एम पर टिके रहो। आपको लोग पागल कहेंगे, आपको लोग मूर्ख कहेंगे, आपको लोग अपनाएंगे नहीं शुरुआत में, लेकिन जब आप अपने आप को साबित कर दोगे तब लोगों को अपनाना होगा। और मुझे भी लोग अपना रहे हैं, धीरे-धीरे आपको भी ज़रूर अपनाएंगे।
बहुत सारे स्टूडेंट ऐसा कहते हैं कि हमारे को इंग्लिश बोलनी तो है पर हमें उसका माहौल नहीं मिल रहा है। एक लड़का था जिसने hindi मीडियम से पढ़ाई करी, वो भी सरकारी स्कूल से, और उसके बाद वो इंटरनेशनल स्पीकर बना, और उसके पास भी शायद वैसा माहौल नहीं था। पर जो विनर होते हैं ना दोस्तों, वो अपना माहौल खुद बनाते हैं, वो अपना रास्ता खुद चुन लेते हैं। और उस लड़के ने भी वही किया, अपना माहौल खुद बनाया और इंटरनेशनल स्पीकर बना, जहां पर वो इंग्लिश में बात कर पाता है, और वो लड़का आज आपके सामने खड़ा है। जी हाँ दोस्तों, आप भी अपनी लाइफ में माहौल को बदल सकते हैं, और अगर आप अपने माहौल को बदलना चाहते हैं तो उसमें आपकी हेल्प करेगा जोश स्किल का ऐप, जिससे आपको अपने जैसे और लाखों स्टूडेंट मिल जाएंगे जिनसे आप वन टू वन बात कर सकते हैं और अपनी प्रैक्टिस को आगे बढ़ा सकते हैं। उसके लिए आपको करना क्या है, आपको सिर्फ नीचे कमेंट में दिए गए लिंक को क्लिक करना है, ऐप को डाउनलोड करना है और आप भी अपनी लाइफ की सक्सेस को अपने हाथों में ले सकते हैं।